हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे हों। दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं कि जब कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायर होता है तो उसे पेंशन मिलती है और उसकी अनुपस्थिति में उसकी नॉमिनी को पेंशन मिलती है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डेथ हो जाए और डेथ होने पर उसका आरोप उसकी नॉमिनी के ऊपर ही आ जाए, जो जो पेंशन की पहली हकदार है या पहला हकदार है, तो इस कंडीशंस में क्या होगा? क्या पेंशन जब्त हो जाएगी या पेंशन किसी को भी मिलेगी या नॉमिनी दोष मुक्त हो जाएगी तो उस स्थिति में उसे मिलेगी? इन सारी बातों पर कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय ने एक गजट नोटिफिकेशन जारी करके इसे स्पष्ट करने की कोशिश की है। तो आज की पाठशाला में हम लोग उसे ही समझने वाले हैं। तो इसे समझने के लिए हम लोग गजट नोटिफिकेशन को रीड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल फाइनेंस की पाठशाला में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर फाइनेंस की नॉलेज लेकर Financial Freedom की ओर अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो ये है भारत का gazette notification, the gazette of India. इसे जारी किया है कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के अधीन पेंशन एवं पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने, और यह अधिसूचना जारी हुई है 22 सितंबर 2021 को। तो यहाँ पर संशोधन का उल्लेख किया गया है कि संशोधन का नाम है केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन संशोधन नियम 2021। तो हम चलते हैं पहले उस बात पर जो संशोधन किए गए हैं। यदि कोई व्यक्ति जो सेवा काल में किसी सरकारी सेवक की मृत्यु होने की दशा में इस नियम के अधीन कुटुंब पेंशन प्राप्त करने के लिए पात्र है, सरकारी सेवक की हत्या कारित करने के अपराध या ऐसे किसी अपराध कारित होने के दुष्प्रेषण दुष्प्रेरण के लिए आरोपित किया गया है, तो ऐसे व्यक्ति को इस संबंध में उसके विरुद्ध संस्थित दांडिक कार्रवाइयों की समाप्ति तक कुटुंब पेंशन संदेह नहीं होगी। कुटुंब पेंशन के अन्य पात्र सदस्य यदि कोई हो को सरकारी सेवक की मृत्यु की तारीख के अगले दिन से संदेह होगी। तो दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट इसलिए है कि पहले जो नियम यहाँ पर था कि अगर जब भी कोई सेवा काल के दौरान किसी से सरकारी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती थी तो वहाँ पर हत्या आरोपित होने पर किसी को भी पेंशन नहीं दी जाती थी। जब ये सिद्ध हो जाता था कि उसमें से कोई दोषी नहीं है तभी पेंशन चालू की जाती थी, या मान लीजिए किसी एक पे दोष सिद्ध हो जाता था तो परिवार के दूसरे सदस्य को तब पेंशन दी जाती थी। तो यहाँ पर यह बदलाव किया गया है कि अगर किसी एक पे हत्या आरोप लगता है तो दू, किसी दूसरे सदस्य को पेंशन शुरू कर दी जाएगी, आरोप सिद्ध होने का इंतजार नहीं किया जाएगा। फिर देखिए इसमें आगे और बातें कही गई हैं कि परंतु जहां सरकारी सेवक के पद के की पति पत्नी को सरकारी सेवक की हत्या करने या ऐसे किसी अपराध कारित करने के दुष्प्रेरण के लिए आरोपित किया गया है और परिवार में कुटुंब पेंशन के लिए पात्र अन्य सदस्य मृतक सरकारी सेवक की अवयस्क बालक हैं, ऐसी अवयस्क बालक को कुटुंब पेंशन सम्यक नियुक्त संरक्षक के माध्यम से संदेह होगी। मतलब अगर आपका बेटा, माता या अर्थात यहाँ पर कर्मचारी की पति या पत्नी जो भी हो, अगर उन पे हत्या आरोप होता है या प्रेरित करने का आरोप लगता है हत्या के लिए, इस स्थिति में जो भी नाबालिग बेटा होगा उसके लिए एक गार्जियन यहाँ पर तय किया जाएगा और उस गार्जियन के माध्यम से पेंशन दी जाएगी। और साथ में यह भी कहा गया है कि जो भी गार्जियन होंगे वो नाबालिग के माता या पिता बन के पैसे को आहरण करने के योग्य नहीं होंगे, वो इस प्रयोजन से गार्जियन नहीं बनाए जाएंगे। देखिए आगे कहा गया है, जो दंड की बात हो रही थी कि अगर दंड सिद्ध नहीं होता है या तो उस स्थिति में क्या होगा, तो यहाँ है कि सरकारी सेवा की हत्या कारित या हत्या कारित करने के दुष्प्रेरण के लिए सिद्ध दोष ठहराया जाता है तो ऐसे व्यक्ति कुटुंब पेंशन प्राप्त करने से विवर्जित कर दिया जाएगा और कुटुंब पेंशन के लिए अन्य पात्र सदस्य को यदि कोई हो तो कुटुंब पेंशन मिलना जारी रहेगा। दूसरी कि सरकारी सेवक की हत्या कारित करने या हत्या कारित करने के दुष्प्रेरण के आरोप से दोष मुक्त कर दिया जाता है तो ऐसे व्यक्ति को दोषमुक्त होने की तारीख से कुटुंब पेंशन संदेह होगी और कुटुंब पेंशन के अन्य सदस्य को उस तारीख से कुटुंब पेंशन मिलना बंद हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर आरोप सिद्ध नहीं होता है तो अन्य सदस्य को जो पेंशन मिल रही थी उस तारीख से बंद हो जाएगी और जो पात्र व्यक्ति है उसे पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा। साथ में इसमें एक बात और कही गई है, परंतु यदि परिवार का कोई अन्य सदस्य पात्र नहीं था अथवा संबंधित व्यक्ति के दोष मुक्त होने की तारीख से पूर्व परिवार के अन्य पात्र सदस्य को कुटुंब पेंशन का संदाय बंद हो गया था तो ऐसे व्यक्ति को कुटुंब पेंशन यथास्थिति सरकारी सेवक की मृत्यु की तारीख के अगले दिन से अथवा उस तारीख से जिसको परिवार के अन्य पात्र सदस्य को पेंशन का संदाय बंद हो गया था संदेह होगी। तो यहाँ पर अगर किसी को अब तक पेंशन नहीं मिली है तो इस स्थिति में जिस तारीख से पेंशन मिलनी चाहिए थी अर्थात मृत्यु की तारीख से, तो उस तारीख से पेंशन मिलेगी, एरियर के रूप में मिलेगी, बकाया रूप में मिलेगी। और अगर किसी को पेंशन दी गई थी और उनकी पेंशन बंद हो गई है तब उस तारीख के अगले तारीख से ही पेंशन मिलेगी। अर्थात यहाँ पर कोई भी दिन गैप नहीं होगा, आपको मृत्यु के अगले तारीख से पेंशन पूरी मिलेगी, चाहे वो बकाया के रूप में ही मिले। तो ये रहा family pension को लेकर रिसेंट में किया गया चेंज। तो दोस्तों मैं ऐसे ही ओपीएस, NPS से संबंधित फाइनेंस की डिफरेंट इन्फॉर्मेशन से संबंधित वीडियो लाता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हुए हैं या आप मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आप अपने कमेंट जरूर लिखिएगा, आपके कमेंट मुझे मोटिवेट करते हैं ऐसी अच्छी वीडियो लाने के लिए। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, किसी और पाठशाला में, ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ, फाइनेंस की नॉलेज के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।